नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant ने अबुआ बीर दिसोम अभियान का किया शुभारंभ। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने वनों पर निर्भर आदिवासियों एवं अन्य लोगों को वन अधिकार अधिनियम 2006 के तहत वनाधिकार पट्टा देने के लिए अबुआ बीर दिसोम अभियान का शुभारंभ किया है। इसकी शुरुआत पारंपरिक रूप से नगाड़ा बजाकर किया गया। इसके तहत एक व्यापक अभियान चलाकर आदिवासी और वनों पर निर्भर रहने वाले लोगों को व्यक्तिगत, सामुदायिक और सामुदायिक वन संसाधन वनाधिकार पट्टा मुहैया कराया जाएगा। इस अभियान से 15 लाख आदिवासी परिवारों को 6 से 8 माह में जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। बता दें, इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा है कि वनवासियों को वनाधिकार पट्टा देने पर कभी ध्यान ही नहीं दिया गया। इसके लिए उन्होंने उपायुक्तों एवं जिला वन अधिकारियों को भी जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने इस अभियान को सफल बनाने के लिए सख्त निर्देश भी दिए हैं। बता दें, इस अभियान को सफल बनाने के लिए ग्राम, अनुमंडल एवं जिला स्तर पर वनाधिकार समिति का गठन, पुनर्गठन किया गया। यह समिति वन पर निर्भर लोगों और समुदायों को वनाधिकार पट्टा दिए जाने के लिए उनके दावा पर नियमानुसार अनुशंसा करेंगी। Ranchi में बना पूर्वी भारत का सबसे बड़ा बटरफ्लाई पार्क। Ranchi जिले के भगवान बिरसा जैविक उद्यान में विकसित किया गया पूर्वी भारत का सबसे बड़ा ओपन एयर बटरफ्लाई पार्क सैलानियों के स्वागत के लिए तैयार है। इसका लोकार्पण 7 नवंबर को होगा। बता दें, Ranchi शहर से करीब 25 किलोमीटर दूर बिरसा चिड़ियाघर परिसर में यह उद्यान एक्वेरियम के ठीक सामने 20 एकड़ भूमि पर विकसित किया गया है। यहाँ 88 से अधिक प्रजाति की रंग बिरंगी तितलियां का खूबसूरत संसार आबादा होगा। वहीं इनके भोजन के लिए होस्ट एवं नेक्टर प्लांट भी लगाए गए हैं। करीब 800 वर्ग फीट का कंजर्वेटिव बनाया गया। तितलियों के प्रजनन के लिए कई नर्सरी भी विकसित की गई है। धोनी के नाम का झांसा देकर बच्चे का अपहरण, आठ गिरफ्तार। राजधानी Ranchi में भारतीय क्रिकेटर टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के नाम का झांसा देकर डेढ़ साल के बच्चे के अपहरण मामले का पुलिस ने खुलासा किया है। पुलिस ने मामले में आठ आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं बच्चे को भी सकुशल बरामद कर लिया गया। एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने पूरे मामले की जानकारी दी है। Ranchi के अरगोड़ा थाना क्षेत्र के हरमो इलाके से 22 अक्टूबर को बच्चे के अपहरण का मामला सामने आया था, जिसके बाद मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए रामगढ़, चतरा और हजारीबाग से आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार आरोपियों के गिरोह का मास्टरमाइंड साजिद अंसारी है, जो पहले भी मानव तस्करी के आरोप में जेल जा चुका है।
खूंटी से बड़ी घटना को अंजाम देने की तैयारी कर रहे छह नक्सली गिरफ्तार। Jharkhand के खूंटी जिले की पुलिस ने प्रतिबंधित नक्सली संगठन पीएलएफआई के छह हार्डकोर नक्सलियों को हथियारों के साथ गिरफ्तार किया है। पुलिस का दावा है कि ये किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की तैयारी कर रहे थे। गिरफ्तार नक्सलियों में खूंटी के जरियागढ़ थाना क्षेत्र का निवासी अमन खान, कर्रा निवासी मोहम्मद उमर, वसीफ खान उर्फ वसीफ उद्दीन, रनिया निवासी शमीम मियां, गुरु प्रसाद महतो और सुनील कुडुलना शामिल हैं। बता दें, इनमें अमन खान रेप केस के एक मामले का आरोपी है। इसके अलावा अन्य पर पहले से कई आपराधिक मामला भी दर्ज हैं। Jharkhand में जल्द होगी वेटनरी यूनिवर्सिटी की स्थापना। Jharkhand सरकार पशुपालन को बढ़ावा देने की लगातार कोशिश कर रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर राज्य में जल्द वेटनरी यूनिवर्सिटी की स्थापना हो जाएगी। इसके लिए बजटीय उपबंध भी कर दिया गया है। इसके साथ साथ राज्य के पशुधन को बीमारी के समय बेहतर चिकित्सा व्यवस्था उपलब्ध कराने के लिए Ranchi में टेलीमेडिसिन सेवा का शुभारंभ सोमवार को कृषि एवं पशुपालन मंत्री बादल पत्रलेख ने किया। बता दें, हेसांग स्थित पशुपालन मुख्यालय में आदर्श पशु हॉस्पिटल एवं video call based telemedicine centre के लोकार्पण के दौरान कृषि मंत्री ने कहा है कि किसानों की आय हम तब तक नहीं बढ़ा सकते जब तक हमारा पशुपालन उन्नत और समृद्ध नहीं हो जाता। Jharkhand के सरकारी स्कूल में शौचालयों का हाल। सरकारी स्कूलों में शौचालय की कमी की बातें अक्सर सामने आती रहती है। कहीं शौचालय नहीं तो कहीं शौचालय के बावजूद पानी की व्यवस्था नहीं। इसकी वजह से सबसे ज़्यादा परेशानी छात्राओं को झेलनी पड़ती है। बता दें, पूरे राज्य में कुल पैंतीस हज़ार चार सौ तैंतालीस सरकारी स्कूल हैं, जिनको प्राइमरी, मिडिल, सेकेंडरी और हाई सेकेंडरी में बांटा गया है। शिक्षा विभाग के डाटा के मुताबिक 312 स्कूलों में गर्ल्स टॉयलेट नहीं है। इस पर शिक्षा सचिव के रवि कुमार का कहना है कि डाटा अपडेट नहीं होने की वजह से कंफ्यूजन हुआ है। उनका दावा है कि पूरे राज्य में महज सात या आठ स्कूलों में टॉयलेट नहीं है। वे वैसे स्कूल हैं जो दूर दराज की पहाड़ियों पर हैं। जेल अधीक्षक, जेलर और क्लर्क को ईडी का समन। ईडी के द्वारा Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार के जेल सुपरिटेंडेंट, जेलर और क्लर्क को पूछताछ के लिए समन जारी किया गया। जेल सुपरिटेंडेंट हामिद अख्तर को 9 नवंबर, जेलर नसीम को 8 नवंबर और क्लर्क दानिश को 7 नवंबर को ईडी के दफ्तर में हाजिर होने का नोटिस दिया गया। बता दें, ईडी Ranchi जेल के एजेंसी के अफसरों के खिलाफ साजिश रचे जाने और गवाहों को प्रभावित करने से जुड़े मामले में जेल अधीक्षक हामिद अख्तर, जेलर नसीम खान और क्लर्क को ईडी ने सोमवार को समन जारी कर पूछताछ के लिए एजेंसी के दफ्तर हाजिर होने को कहा है।
विधायक कमलेश ने बीजेपी से हाथ मिलाया। महाराष्ट्र में एनसीपी में टूट का असर Jharkhand की राजनीति पर भी पड़ा है। एनसीपी के हुसैनाबाद से विधायक कमलेश कुमार सिंह एनडीए के साथ गए अजीत पवार गुट के समर्थन में है। ऐसे में राज्य में एनडीए का कुनबा बढ़ने के साथ ही आगामी लोकसभा चुनाव में एनसीपी को सीटों के बंटवारे के साथ लिया जा सकता है। बता दें, एनसीपी में दबदबा कायम करने वाले अजीत पवार और प्रफुल्ल पटेल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से नई दिल्ली में मुलाकात भी की है। 21 नवंबर को गृह क्षेत्र आएंगी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। भारत की राष्ट्रपति बनने के 15 महीने बाद महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अपने गृह क्षेत्र रायरंगपुर 21 नवंबर को आएंगी। इस दौरान द्रौपदी मुर्मू चक्रधरपुर रेल मंडल के अंतर्गत आने वाले बादाम पहाड़ स्टेशन से शालीमार बादाम पहाड़ साप्ताहिक एक्सप्रेस, बादाम पहाड़ राउरकेला साप्ताहिक एक्सप्रेस व टाटा नगर बादाम पहाड़ मेमू स्पेशल ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगी। चतरा में रेलवे कंस्ट्रक्शन कंपनी की साइट पर फायरिंग। चतरा में शिवपुर कठौतिया रेलवे लाइन निर्माण कार्य में बाधा उत्पन्न करने के उद्देश्य से अज्ञात हमलावरों ने रेलवे कंस्ट्रक्शन कंपनी की साइट पर गोलीबारी की है। गोलीबारी में millennium construction surveyor Amit Kumar Jha घायल हो गए। प्राथमिक उपचार के बाद उन्हें Ranchi रेफर कर दिया गया। घटना टंडवा थाना क्षेत्र के धनगड़ा रक्सी गांव स्थित साइट पर अंजाम को दिया गया। घटना की सूचना मिलते ही स्थानीय थाना पुलिस मौके पर पहुंची और बदमाशों की गिरफ्तारी को लेकर छापेमारी कर रही है। हालांकि बदमाशों की पहचान नहीं हो सकी है। अयोध्या की श्री राम मंदिर जन्मभूमि से पूजित अक्षत का Ranchi में भव्य स्वागत। अयोध्या की श्री राम मंदिर जन्मभूमि से पूजित अक्षत सोमवार को Ranchi लाया गया। Ranchi आने पर बहु बाजार चौक के पास से Ranchi महानगर अध्यक्ष कैलाश केसरी के नेतृत्व में गाजे बाजे के साथ पुष्प वर्षा कर जोरदार स्वागत करते हुए श्री राम मंदिर चुटिया लाया गया। पूजित अक्षत को लाने के लिए Jharkhand प्रतिनिधि के रूप में रामगढ़ जिला मंत्री छोटू वर्मा, रामगढ़ सह मंत्री तरुण वर्मा, रामगढ़ नगर प्रचारक संजीव एवं एबीपी के कार्यकर्ता गौतम महतो अयोध्या गए हुए थे। Jharkhand में धनतेरस और दीपावली पर मौसम अपडेट। धनतेरस और दीपावली को लेकर बाजारों की रौनक बढ़ गई है। इसी बीच सभी की निगाहें इस दौरान मौसम के मिजाज पर टिकी है। 10 नवंबर को धनतेरस है और 12 नवंबर को दीपावली। मौसम विभाग द्वारा जारी पूर्वानुमान के मुताबिक इस दौरान मौसम का मिजाज शुष्क रहेगा। बता दें, आसमान भी साफ रहने की संभावना है। राजधानी Ranchi और इसके आसपास के इलाके समेत Jharkhand में 12 नवंबर तक मौसम शुष्क रहने का अनुमान है और आसमान साफ रहेगा।
Jharkhand के बच्चों को साइकिल का राशि जल्द। राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले सामान्य वर्ग के बच्चों को साइकिल की राशि अगले माह तक दी जाएगी। इस संबंध में Jharkhand शिक्षा परियोजना ने जिलों से जानकारी मांगी थी। जिलों को द्वारा विद्यार्थियों की जानकारी शिक्षा परियोजना को दे दी गई है। जिलों द्वारा बच्चों के बैंक खाता, आधार संख्या समेत अन्य आवश्यक जानकारी दी गई। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले सामान्य वर्ग के बच्चों को साइकिल के लिए राशि दी जाती है। इसके अलावा अन्य वर्ग के बच्चों को कल्याण विभाग द्वारा साइकिल दी जाती है। पलामू में रेलवे ट्रैक से युवक युवती का शव बरामद। पलामू जिले के पड़वा थाना क्षेत्र की अमानत नदी स्थित रेलवे पुल पोल संख्या दो सौ चौरानवे बाई नौ व दो सौ चौरानवे बाई ग्यारह के बीच मिडिल ट्रैक की रेल लाइन के बीच युवक और युवती का शव पुलिस ने बरामद किया है। घटना सोमवार की अहले सुबह चार बजे की बताई जा रही है। इस घटना की जानकारी रेलवे चालक ने कजरी स्टेशन को दी। स्टेशन के कर्मियों ने घटना की सूचना आरपीएफ पुलिस को दी। लाइनमैन की मदद से आरपीएफ ने शव को ट्रैक से हटाया। युवक का सिर और दोनों हाथ धड़ से अलग था, जबकि चेहरा बुरी तरह से कुचला हुआ था और पैर कटा हुआ था। वहीं लड़के की पहचान चैनपुर थाना क्षेत्र के चेड्डाबार गांव के गुड्डू सिंह के रूप में की गई है। सोलर प्लांट लगाने के लिए बैंक ऋण नहीं मिल रहा, मंत्री। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के विद्युत और नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रियों का सम्मेलन सोमवार को भारत मंडपम प्रगति मैदान नई दिल्ली में शुरू हुआ। सम्मेलन की अध्यक्षता केंद्रीय ऊर्जा मंत्री राजकुमार सिंह ने किया। Jharkhand का प्रतिनिधित्व कर रहे मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि कुसुम कंपोनेंट ए के अंतर्गत एक मेगावाट का सोलर संयंत्र लगाने में पाँच करोड़ का खर्च आ रहा है, लेकिन बैंक से किसानों को ऋण नहीं मिल पा रहा। इस मामले को केंद्रीय मंत्री ने गंभीरता से लेते हुए भारत सरकार के सचिव को सभी बैंकों के सीएमडी को बुलाने का निर्देश दिया। इस दौरान जेबीवीएनएल के महाप्रबंधक वाणिज्य ऋषि नंदन एवं अन्य अधिकारी भी मौजूद रहे। पीएम के आगमन को लेकर पैरामिलिट्री फोर्स चला रहा चेकिंग अभियान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उलिहातू व खूंटी आगमन से पूर्व एसएसबी की हुट कैंप के द्वारा सोमवार को चेकिंग व सर्च अभियान चलाया जा रहा। कमांडेंट एसडी शेर खाने के निर्देश पर इंस्पेक्टर शशि कुमार के नेतृत्व में कंपनी के जवानों और स्थानीय प्रशासन ने संयुक्त रूप से सड़क व पुल पुलिया एवं आने जाने वाले लोगों पर पैनी नजर रख रही है। इंस्पेक्टर शशि कुमार ने बताया है कि अभियान प्रधानमंत्री के आगमन से लेकर खूंटी से प्रस्थान करने तक चलेगा।
राशन डीलर 11 जनवरी को दिल्ली कूच करेंगे। प्राइवेट डीलर्स एसोसिएशन की तरफ से राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन किया गया और राज्यपाल को ज्ञापन सौंपा गया। इस मौके पर संगठन के अध्यक्ष नबीउल हसन ने कहा है कि दुनिया 5G के ज़माने में जी रही है, सरकार 2G से काम करने के लिए हमें विवश करती है। राष्ट्रीय प्रधान महासचिव देवन रजक ने कहा है कि ई पॉस मशीन लगभग 9 साल पुराना हो जा रहा है, इसी से काम चलाने के लिए हमें विवश किया जा रहा है। इतना ही नहीं, ऊपर से भार मापक यंत्र को भी जोड़ दिया गया, जिससे कभी-कभी घंटों आदमी को खाद्यान्न देने में बीत जाते हैं। बिजली सर्वर बराबर चालू नहीं रहता, मशीन खराब हो गया तो डीलर को मरम्मती में अपना पैसा लगाने के लिए विवश किया जा रहा है। इन सभी तथ्यों से हम व्यथित हैं। उन्होंने बताया है कि अगर हमारी मांगें पूरी नहीं होती तो 11 जनवरी को दिल्ली कूच करेंगे और हजारों की संख्या में राशन डीलर एक बड़ा आंदोलन करेंगे। पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ जेएमएम कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन करेंगे। राजभवन के समक्ष पिछले 123 दिनों से अपनी पाँच सूत्री मांग को लेकर राज्य स्तरीय पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक संघ का अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन जारी है। संघ के कर्मचारियों द्वारा कहा गया है कि हम दुर्गा पूजा भी बिना पैसे के राजभवन के समक्ष मनाया। मंत्री आलमगीर आलम ने हमसे वादा किया था कि दुर्गा पूजा के बाद खुशखबरी दी जाएगी, लेकिन सिर्फ आश्वासन ही दिया जा रहा। अब दिवाली भी राजभवन के समक्ष ही मनाएंगे। सरकार हमें कपड़े खरीदने के लिए पैसे नहीं दे सकती है तो हमें नंग धड़ंग प्रदर्शन करने को मजबूर हो रहे हैं। मौसम विभाग अब बीमारियों को लेकर पूर्वानुमान जारी करेगा। Jharkhand में अब तक Ranchi का मौसम केंद्र शीतलहर, लू, आंधी, बारिश को लेकर पूर्वानुमान जारी करता रहा है, लेकिन जरा सोचिए जब Ranchi के मौसम केंद्र से यह जानकारी पहले ही मिल जाएगी कि आने वाले दिनों में राज्य के किसी खास इलाके में किस बीमारी का प्रकोप हो सकता है, तो इस बीमारी की रोकथाम में कितनी सुविधा होगी। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के प्रभारी निदेशक अभिषेक आनंद ने राज्य के विभिन्न इलाकों में होने वाली बीमारियों जैसे मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया के बारे में बताया है कि किस मौसम में जापानी एनसेफेलाइटिस जैसी बीमारियां अधिक गंभीर हो जाती है, उस समय किसी क्षेत्र विशेष की जलवायु परिस्थिति क्या है, इसका डाटाबेस तैयार करने का प्रयास किया जा रहा है। सिल्ली के पूर्व विधायक अमित महतो को राहत। सिल्ली के पूर्व विधायक अमित महतो को सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने अमित महतो को जमानत दे दी है। पूर्व विधायक अमित महतो 27 जून 2023 से जेल में हैं। उनके ऊपर सोनाहातू के तत्कालीन सीओ आलोक कुमार के साथ गाली गलौज करने और दुर्व्यवहार करने का आरोप है। सोनाहातू के तत्कालीन सीओ से गाली गलौज करने और दुर्व्यवहार करने के मामले को लेकर पूर्व विधायक अमित मेहता को दो साल की सजा सुनाई गई थी, जिसके बाद उनकी विधायकी भी चली गई थी। Ranchi सिविल कोर्ट के द्वारा सजा सुनाए जाने के बाद पूर्व विधायक अमित महतो ने उच्च न्यायालय में गुहार लगाई थी। धन्यवाद।